मिथुन रासी वालों का कटो सतिया बूद के प्रभावाले मिथुन रासी के जातों का सुवाव थोड़ा सा सेलपिस सामानिय से कम गुशल और आत्म विश्वास से भरा होता है किसी भी क्षेतर में बहुत कुछ हासिल करने की जिनकी तमन्ना होती है और जिनके जिवन में आलस का प्रभाव रहता है और अपने दम पर आगे आने वाले लोगों को आप देखे तब आप जरूर समझ लिजिए कि यह मकर रासी के ही लोग हो सकते है क्योंकि इन लोगों को संगर्ष का सामना करना पसंद होता है यह जल्दी हार नहीं मानते हाँ इनके जिवन में आगे आने के लिए कोई वजह जरूर होती है एसा ही स्ववाव वाले मित्वन रासी के लोग अपने जरूरते पूरी करने के लिए बहुत कठिन से कठिन परिश्रम करने से पिछे नहीं हटते इन लोगों को यात्राए काफी पसंद होती है गंबिर चुलबुल व्यवहार से ही किसी को भी अपना मित्र बना सकते है और यह अपने मित्रों के लिए बहुत कुछ करने के लिए तयार रहते है इसलिए ही मित्वन रासी वालों की दोस्तों की संख्या बहुत ज्यादा होती है समंद के से निवाए यह मितुन रासी वालों के पास से सिखा जा सकता है मितुन रासी के लोग इस्वर के प्रती सद्दा और भागिया में विश्वास रखते हुए भी कर्म करने से हटते नहीं और यह प्यार के प्रती बहुत ही गंबिर होते है मिथुन रासिवालों की एक ही उमीद होती है कि इनके जीवन में कोई सच्चा प्रेमी सच्चा साथी जीवन साथी के रूप में आए और उनकी जिन्गी को बहतर बनाए और परिवार के साथ सुखी सुखी जिन्गी बिताए इन लोगों की पसंद काफी अलग ही होती है प्यार विवाह के मामले में यह जल्द बाजी करना पसंद नहीं करते इसलिए ही मसिवालों का विवाह या जल्दी से हो जाता है या फिर देरी से होता है मितुन रासी वाले प्रत्यक कारियों को बहुत योजनाबत तरीके से करने में माहिर होते है इन लोगों को गुमना भिरना काफी पसंद होता है इसलिए ही मनोरंजन से जुड़े हुए क्षेत्र से यह काफी प्रभावित होते है खेल कुद से इनका पुराना रिस्ता होता है मितुन रासी वाले महनती समरपित और वफादार तो होते है साथ में इनको जिम्मेदार्यों का भान होता है और यह लोग अपनों से रिस्ता बनाये रखते है माता पिता के प्रति उनका सने विश्यस होता है उन उनकी जगह कुछ अलग ही होती है जल्दबाजी में नेर्ण कर रहने वाले यह लोक शायदahlen किसी की जासे में आते है बुद्टिक्सतर भी कापी अच्छा होता है इस लोगों के समंजे जल्दी से बिगड़ते नहीं पेशे के बावबत में यह किसी की भी नहीं सुन्ते भस एक बार सोच लेते हैं वही करते हैं, इन लोगों को समझाया नहीं जा सकता, कभी कभी लोग इन लोगों को हंकारे भी समझते लेते हैं, लेकिन वास्तों में ये लोग दिल के बहुत ही सचे होते हैं, इन लोगों का सबसे बड़ा सत्रू होता है करोध, बारह रासियों में से मेंस्ण रासी एक विशस्थान पर बिराजमान है, इसलिए हम नमस्कार, उमेद है यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा enteram award क्एम्धन शेह नोमने उस पर भी क्लिक कीजिए और वेदिक साधना चैनल परिवार से जरूर जुड़िए उमीर है आप और हमारा समन ऐसे ही बना रहेगा जल्द ही नया वीडियो लेकर हाजिर होगे नमस्कार जैगिन नारी